मध्य प्रदेश के नगरीय प्रशासन एवं विकास मंत्री भूपेंद्र सिंह ने संपूर्ण मध्य प्रदेश में सफाई कार्य से आउटसोर्सिंग ठेका पद्धति बंद करने के संबंधित अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए हैं। यह खबर तीन दिन पूर्व भोपाल के अखबार एवं चैनलों और सोशल मीडिया पर खबर फैलते ही शुक्रवार को वाल्मीकि संगठन अध्यक्ष उमेश जंगाले के नेतृत्व में कलेक्टर प्रवीण सिंह को वाल्मीकि समाज जनों ने ज्ञापन सौंपकर मांग की है। नगर पालिका निगम में सफाई कार्य से आउटसोर्सिंग ठेका पद्धति बंद होने के बाद वाल्मीकि समाज के वह लोग जिनके घर एक भी नौकरी नहीं है, सर्वप्रथम उन्हें नौकरियों पर रखा जाए। उमेश जंगाले ने बताया कि ठेके में भारी भ्रष्टाचार हो रहा है। कई कर्मियों को बैंक खातों में वेतन देने के बजाय श्री श्री साई इंटरप्राइजेज द्वारा नगद कम वेतन का भुगतान किया जा रहा है। साथ ही कई ऐसे लोग जिन्होंने ठेके में कभी सफाई का कार्य नहीं किया, उनकी भी फर्जी हाजिरी भरी जा रही है। ठेके में फर्जी तरीके से जिन लोगों के नाम चल रहे हैं वह भी नौकरी लेने आगे आएंगे, जिसका वाल्मीकि संगठन कड़ा विरोध कर ऐसे लोगों को नौकरियों पर रखने पर आपत्ति लेता है। यदि ठेका बंद कर लोगों को गलत तरीके से नौकरियों में भर्ती दी जाती है तो वाल्मीकि संगठन इसका कड़ा विरोध कर सफाई व्यवस्था ठप्प कर कोर्ट की शरण लेगा और आगामी होने वाले नगरीय निकाय चुनाव सहित अन्य चुनाव का बहिष्कार कर आंदोलन करने पर उतारू हो जाएगा।
वाल्मीकि संगठन के बैनर तले आज कलेक्टर महोदय को हम लोगों ने ज्ञापन देकर मांग की है कि पूर्व में हम लोगों ने वाल्मीकि समाज के बेरोजगार लोगों का सर्वे किया था। उस सर्वे के आधार पर ही लोगों को नौकरियों में रखे जाए। समाचार पत्रों के माध्यम से हमें ये जानकारी मिली है कि नगरीय प्रशासन मंत्री जी ने प्रदेश में पूरा ठेका पद्धति बनकर बेरोजगारों को नौकरियों में लगाने की बात कही है। उसी को ध्यान में रखते हुए आज हमने ज्ञापन दिया है और मांग की है कि जो ठेके में कार्य कर रहे थे उन्हें और जो लोग बेरोजगार है उन्हें नौकरियों पर सर्वे अनुसार लगाया जाए। हम लोगों ने पिछले साल सर्वे किया था, वो सर्वे के अनुसार ही लगाया जाए। क्योंकि ठेके प्रथा में ये हुआ है कि ठेकेदार और निगम के कुछ अधिकारियों की मिलीभगत से कई लोगों की फर्जी हाजिरी भरी गई है। आज जो जिन लोगों की फर्जी हाजिरी भरी है वे लोग भी अपनी दावेदारी पेश कर सकते हैं। उसी को ध्यान में रखते हुए कि वो दावेदारी फर्जी तरीके से दावेदारी नहीं पेश करे, वो फर्जी तरीके से कामों पे नौकरियों पर नहीं लगे, जिन्होंने मेहनत की है और जो पात्रता रखते हैं उन्हें को ही नौकरियां दी जाए।
क्या नाम है आपका?
मैं उमेश जंगाले, वाल्मीकि संगठन संस्थापक।
वॉइस ऑफ राइट्स के लिए बुरहानपुर से शकील खान की रिपोर्ट।